आपने पियार से ये जंदा बनाया, मेहनद की अपना पसीना दिया, कितने फुट लंबा है ये, 125 फुट लंबा, 83 फुट चोड़ा, वजन क्या है इसका, 240 किलो वजन, और आपके चीफ मिनिस्टर ने, आपसे हिंदुस्तान का जंदा नहीं लिया, ये आपका, ये सिर्फ आपका जंदा नहीं है, ये पूरे हिंदुस्तान का जंदा है, उन्होंने कहा, जंदे को रखने के लिए मेरे पास जगा नहीं है, अगर आप मुझे दो किलो मेटर लंबा जंदा, दो हजार किलो का जंदा, छोड़ो, पंद्रा किलो मेटर लंबा जंदा, पचास हजार किलो का जंदा, अगर आप मुझे देते, और मेरे पास एक इंच जगा होती, तब भी मैं उसको ले लेता, क्यूंकि इस जंदे के लिए मेरे दिल में बहुत जगा है, और आपके दिल में भी इस जंदे के लिए जगा है, यह एक सोच है, बीजेपी के चीफ मिनिस्टरों की, प्रधान मंत्री की एक सोच है, जंदे के के लिए जगे नहीं है, आपके खून पसीने के लिए जगे नहीं है, उनके ओफिस में एक कोने में इस जंदे के लिए जगे नहीं है, मगर गुजरात के पांच-दस उद्योग पतियों के लिए पूरी गुजरात की जगे है उनके लिए पांच-दस लोग गुजरात में जो भी चाहते हैं, जितने भी जगे चाहते हैं, कुझा अच्छो हिंदुस्तान में, जितने भी जगे चाहते हैं, पृपानी जी और मोदी जी के लिए दिल में उनके लिए जगे है, मगर हंदुसतान के गरीबों के लिए कमजोर लिगों के लिए डलितों के लिए आदिवासियों के लिए पिष्णों के लिए चोटी दुकांदारों के लिए जगे नहीं है और 20 साल इन्हों ने ये काम किया है चोटा सा उधारन देता हूँ आपको मन्रेगा को चलाने के लिए मन्रेगा को चलाने के लिए UPA सरकार ने 35,000 क्रोड रुपे लगाए थे 35,000 क्रोड रुपे से पूरे देश में मन्रेगा एक साल के लिए चलता है करोन लोगों को रोज़दार दिया लाखों परिवारों की जिन्दगी बदली उसमें से बहुत सारे परिवार दलितों के परिवार थे जितना पैसा UPA सरकार ने मन्रेगा को चलाने के लिए पुरे हिंदुस्तान में डाला उतना पैसा नरेंद्र मोदी जी ने यहां पास में टाटा नैनो फैक्टरी को चलाने में डाला 33,000 करों रुपे टाटा नैनो की फैक्टरी को दिया गया हजारा एकर जमीन आपकी टाटा की नहीं मोदी जी की नहीं गुजरात की जनता की जमीन किसानों की जमीन टाटा नैनो फैक्टरी को दिया गया नर्मादा का पानी टाटा नैनो फैक्टरी को दिया गया किसानों से चीन कर बिजनी नैनो फैक्टरी को दिया गयी मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ आप गुजरात में घूमते हो सडकों पे चलते हो आपने इन सडकों पे नैनो गारी कभी देखी है तीन चार महीने बाद मैंने कल दिल्ली में एक नैनो गारी देखी मैं भूबता रहता हूँ भईया मोदी जी की नैनो कहां है कहां है यह नैनो कहां है यह नैनो नहीं दिखाई रहती और एक उज़्योग पती को नहीं किसी को सब पॉर्ट्स पकड़ा दिये किसी को 33,000 क्रोड रुपए किसी और को 1000 क्रोड रुपए आप लिस्क ले लेजी हिंदुस्तान के 10-15 सबसे बड़े उडियोगपती उनके लिए बहुत सारी जगे हैं इनके पास 90 प्रतिशब्द कॉलेज और यूनिवर्सिटी गुजरात में इन्होंने प्राइविटाइज करती आपके बच्चों को इंजिनियर बनना है, डॉक्टर बनना है जेब में से लाकों रुपे निकालो पहले किसी बड़े उडियोपती के कॉलों में जाओ मिदिल क्लास के वियक्ती गरेव वियक्ती पहले जेब में से 5-10 लाक रुपे दे बच्चे एंजिनियर बने और उसके बाद उसको रोजगार नहीं मिलता है पचास लाक बेरोजगार युवाग गुजरात में है 33,000 करोर रुपे बहुत पैसा होता है गुजरात को आप चमकता नया हायर एजुकेशन सिस्टम 33,000 करोर रुपे से दे सकते हो बहुत सारे कॉलिज उनिवर्सिटी लग सकती है मगर नहीं जगा नहीं है हमारे पास जगा सिरफ इन पार्च लोगों के लिए है आप बिमार होते हो हस्पताय जाते हो एकसरे की ज़रोत होती है हमाराई की ज़रोत होती है हजारो रुपे दो ओपरेशन कराना है तो लाको रुपे दो किसको जाता है वोई 10-15 उद्योग पतियों और जो यहां पहले 22 साल गुजरात में किया अब नरेंड मोदी जी हिंदुस्तान में कर रहे है और नुक्षान किसका होता है नुक्षान आपका होता है गरीबों का होता है कमजोरों का होता है बड़े बड़े भाशन होते हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ गुजरात में पिछले 22 साल में नरेंडर मोदी जी ने रुपानी जी ने दलितों के लिए क्या किया मुझे बता दो बस एक काम आपने सब्प्लाइन की बात की एक काम बता दो कि यहाँ हमारा यह काम किया है एक तरफ उनाकान दूसरी तरफ रोहित वहमिला कैसे हिम्मत की कैसे हिम्मत की रोहित वहमिला ने कि शिक्षा के कॉलेज में चला गया नहीं चिठ्थी आती है मिनिस्टर के यहां से चिठ्थी आती है और उसको कुचल देते हैं मैंने वहाँ बोला हईवरबान ने बोला रोहत वेमिला ने आतम हत्या नहीं की थी रोहत वेमिला की हतिया हिंदुस्तान की सरकार ने की थी अच्छा आप ने एक बात एक बात कहीं कि कॉंग्रेस पार्टी कहा थी मैं हैंदरबान में था और जब उना कांड हुआ मैं यहां भी आया था और मैं आपके साथ खड़ा हुआ था गुजराप में बद्लाव आ रहा है और उसको अब चाहें मोधी जी चाहें गुरुपानी जी चाहें अब अच्छा चाहें जो शाजादा खा गया उसका नाम सुना आपने अच्छा दूसरा डायलोग सुनाओगा आपने मोधी जी का ना खाऊंगा ना खाने दूंगा यह तो सुने आपने नोपबंदी की पूरे हिंदुस्तान को लाइन में लगा दिया एक गरीब यक्ती नहीं जूटा सबके जब लाइन में कर दिये आप भी लगे थे लाइन में मैं भी लाइन में लगा था तो सब को लाइन में घड़ा कर दिया अच्छे मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं इस लाइन में आपने कोई सूटबूट वाले को देखा आपको माले में वह कहा थे बैंक पीछे आले दर्वाजे से अंदर बैते हो थे एसी में हिंदुस्तान के सब चोरों का काला गन नरेंद्र मोधी जी ने सफेद करा दिया नोट बंदी का यह मतलब है उसके बाद जी एस्टी लागू करते हैं हमने उसे कहा है जी एस्टी से नुकसान होगा आठारा परसेंट से ज्यादा टैक्स नहीं होना चाहिए 5-7 अलग अलग टैक्स नहीं होने चाहिए तीन-तीन फर्म नहीं बनने चाहिए कहते हैं नहीं मैं तो बारा बजे रात को करूंगा कि नोट बंदी भी 12 बज़े राथ को खरूंगा और GST 12 बज़े राथ को करूंगा सअ चैनल फिसी लागू करे दी कि लाखों लोग बेरोखार हुए लाखों बिजनस बंद हुए आंदी से आई, तुफान आया, आग लगी और जैसे पिक्चर में कमी आंदी में से कुछ निकलता है न वैसे आंदी में से एक कमपनी निकलती है चमकते हुई भीया एक हिंदुस्तान में बिजनसमेन है जो बिजनस करना जानता है अमिद शाह का बेटा जैशाह और किसे को नहीं मालूम पचास हजार रुपे को तीन महीने में असी करोर रुपे मना दिया और पधान मंत्री जी कहते हैं ना खाऊंगा, ना खाने दूँगा अब डाइलग बदल दिया है अब डाइलग बलल दिया है ना बोलूँगा, ना बोलने दूँगा मोधी जी गुजरात की जनता समझना चाती है लाखो बिजनस मैन है गुजरात में बहुत अच्छा बिजनस चलाना जानते हैं मगर जैशा जैसा बिजनस मैन गुजरात में नहीं है और गुजरात समझना चाती है कि पचास हजार रुपे को तीन महीने में असी करोल में कैसे बदला जाता है आप से सवाल पूछ रहे है कि पूरा गुजरात जानता है कि बिना बेहिमानी बिना चोरी किये ये काम नहीं किया जा सकता है और आप देश के प्रधान मंत्री हैं आपने देश को कहा था ना खाऊंगा ना खाने दूँगा चाहे वो जैशा हो चाहे वो राफाएल डील हो पार्लमन बंद कर रखा है हर साल पार्लमन नुवंबर में खुलता है इस साल नुवंबर नहीं खुलेगा आप देख ले ना चुनाओं से पहले पार्लमन नहीं खुलने वाला गुजरात के बुदा चुनाव से पहले पता है क्यों क्यों कि मोदी जी नहीं चाहते है कि गुजरात के चुनाव से पहले Parliament House में जैशा के बारे में और राफाइल डील के बारे में चर्चाओ हर रोज बयान आते हैं Parliament में हम ये करेंगे ये करेंगे ये करेंगे खोलिए तो Parliament House को मैं भी दो तीन बाते रिखना चाहता हूँ आपे राफाइल के बारे में जैशा जी के बारे में धोकलाम के बारे में तो सच्चा ही अलग है वाइबरंट गुजराथ सवाल है किस के लिए वाइबरंट आपके लिए वाइबरंट गुजराथ के किसानों के लिए वाइबरंट आदिवासियों के लिए वाइबरंट गरीबों के लिए वाइबरंट या मोधी जी के 5-7 मित्रों के लिए वाइबरंट सवाल ये है ये प्रदेश पूरी दुनिया में जाना जाता है अंग्रेज़ों को आपने हराया आपके जहां भी बिजनेसमेन जाते है जहां भी जाते हैं हिंदुस्तान का नाम मशूर करते है और अगर गुजरात में कुछ है कुछ शक्ति है तो वो शक्ति आप में है गुजरात के जनता में है गुजरात के लोगों में है गुजरात के इतिहास में है और बाइस साल से आपकी शक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है और मैं आप से यहां कहना चाहता हूँ कि गुजरात में जिस दिन कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी हर गुजराती की शक्ति का प्रयोग होगा हर गुजराती की रक्षा होगी गुजरात में कोई नहीं डरेगा और सब को लेकर हम एक साथ आगे बढ़ेंगे आप जानते हो कि मेरे दिल में दलितों के लिए बहुत जगा है आप इस बात को जानते हो मुझे शायद बोलने की जरुद नहीं है और ये ये पूरा देश जानता है समझता है जो सचावी होती है उसको बोलने की जरुद नहीं होती है और मैं आपको आश्वासन देना चाहता हूँ कि जो आपने बात की है वो सिरफ एक गाउं से नहीं वो हर हिंदुस्तानी के दिमाग से मिटाना हमारा काम है और यही कॉंग्रेस पार्टी का लक्ष है और यही अंबेटकर जी का लक्ष है आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जे हिंद जे भी